तो अगर आपको नहीं मिल रहे हैं तो थोड़ा सा टाइम निकल के मेरा वीडियो को देख लिजे आपके लिए कुछ बिनीफिर हो सकता है आज को मैं स्टॉक का फ्यूचर एज उसका उप्शन का उपर बेस करके वीडियो बनाने जा रहा हूँ तो अगर आपके पास उतना कैपिटल नहीं है अगर आप फ्यूचर में ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो अब उसका उप्शन में भी काम करके एक अच्छा खासा बेनिफिट बना सकते हैं तो as a example देखे राइट साइड में वेंगीसी का फ्यूचर का चार्ड लगाया हुए और लेफ एन साइड में वही वेंगीसी का उप्शन का चार्ड लगाया हुए तो देखें concept क्या है और future में जो value चल दा है 314 रुपिया वहाँ पर option का value साहई 9 से 10 रुपिया चल रहा है तो जिसका पास capital खास नहीं होता है तो यहाँ पर option में भी trade करके अच्छा खासा benefit बना सकते है अब rule को मैं थोरा से spin कर देता हूँ software में देखे signal तो बहुत सारा बनता है signal को identify करने का तरीका क्या है जो कौन सा signal सही है कौन सा signal गलत है और उससे भी ज़्यादा important है अगर आप option trader है और option buyers है तो आपको entry का सासद exit पे भी धहन देना परेगा क्योंकि हम लोग एंट्री तो ले लेते हैं बट सही जागा पर मार्केट को छोड़नी पाते हैं maximum time क्या होते हैं हम लोग एक छोटा profit लेके जल्दी निकल जाते हैं और उसका बात देखते हैं market लंबा रैली देखिया तब जाके हम लोग को अपसूस होता है और कभी कबर इ जो भी पैसा आ रहा था हो भी आससर निकल जाता है तो इस वीडियो में मैं आपको entry as well as exit दूनों को ही explain करूंगा वीडियो का अंतक जरूद देखें काफी interesting होनी वाल है तो देखें एक तरफ सब्सक्राइब कर देखें और थार्ड कंडिशन होता है नीचे को जो ब्रिक से उसका करण को ग्रीन होना चाहिए और यह वाइट का वीडियो पर होना चाहिए अगर यह तीन पेरामिटर मैच होता है तब ही जाके आप किसी कॉल को strong कॉल बोलेंगे otherwise not तो देखें फ्यूच क्या होगा तो चलिए entry का बात मेरा जो exit है उसके लिए हम लोग को नीचे का bricks का तरफ focus करना है देखें 10 रुपया से लेके already 15 रुपया का moment हो गया है और अभी भी मैं इस call को continue करूंगा बूट टेम क्या होता है बंदा एक दो point लेने से ही दर के निकल जाता है बट यह डर आ तो जब तक इसका color green है आपका position secure है तो मैं चार्ट को थोरा सा पीछे करूंगा देखें 10 रुपया से लेकि यह 17 रुपया तक चला गया है और अभी भी आपको exit करने के लिए कोई indication मिला नहीं है इंडिकेशन कैसे मिलेगा नीचे का bricks को दैन दीजे वहीं पर आपको दिख जाएगा अभी भी नीचे का bricks का color green है अब इस candle पे आके आप तोरा सा फोकस कीजिए यह जो candle है यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है bricks का color blue हुआ उसका बाद red में convert तो this is the point यहाँ पर भी blue और option buyers है तो मैं बारे बारे वार एकी चीज़ को बोलता हूं तो एग्रिजेट को prominent कीजिए सोचे आप 10 point में entry लेके 12-13 point में निकल गए 3 रुपया लेके बट वही मैं अगर 17 रुपया तक wait कर पा रहा हूं तो this is a big point यहाँ पर मैं profit को double कर पा रहा हूं तो इस चीज़ का उपर focus करना है अगर market में rally है तो उस rally को हम लोग पकरेंगे जैसा bank nifty में अधिकतर हम लोग बहुत time देखा जाता है जो bank nifty में 300-400 point का rally होता है और उस दिन भी आम लोग वह 50-70 point लेके निकल जाते है तो यह चीज़ negative है market का exit का उपर दैन दीजे अगर आपको market से निकलना कब है वो चीज़ पता चल गया तो आपका काम काफी easy हो जाएगा और आप अपना target का जो ratio है या profit का जो ratio है उसको automatically increase कर पाएगे तो logic बहुत ही simple है यह जो software है आप इसमें future में option में किसी में भी काम कर सकते है as well as जैसा चको मैं बताएग यह stock option के लिए भी applicable है rule को follow करना है condition match वोगा तो trade करेंगे नहीं तो नहीं करेंगे and intrigue लेने का बाद आपको just exit का तरफ ही focus करना है thank you thank you so much video कैसा लगा जरूर को मैं कि कर सकते हैं live demo के लिए contact कर सकते हैं others अगर आप new है economy करना चाहते हैं आप लोगा तुरू जाइन आना चाहते हैं जैसा हम तो काम करते हैं काफी अच्छा बोगर कंपनिये काफी सब्सक्राइब पी दे रहे है पीसे लिए अगर आप option टेडर है तो option टेटी के लिए अच्छ ह थैंक तांगो थैंक तांगो सो मुझ थे जैसे अच्छ गडबाइ